नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel R K Yojana पर। आज के समय में युवा और युवती inter caste marriage कर रहे हैं, जिसकी वजह से कई बार विवाहित जोड़ों को अपना घर बार छोड़ना पड़ जाता है, जिस वजह से उन्हें आर्थिक परेशानियों का सामना करना होता है। उन्हें शादी करने के बाद कोई परेशानी ना हो, इसी वजह से सरकार ने इस अंतर्जातीय विवाह योजना को बढ़ावा दिया है। यदि आप भी inter caste marriage कर 10 लाख रुपए का लाभ लेना चाहते हैं तो आप कैसे आवेदन कर सकते हैं, किन नियमों का आपको पालन करना होगा, नियम, पात्रता, दस्तावेज, सभी जानकारी डिटेल वाइज में आपको बताई जाएगी। सरकार द्वारा इस योजना का चलाने का क्या विषय है वह भी जानकारी आपको मिलने जा रही है। वीडियो की शुरुआत करने से पहले हमारा आपसे निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सके। चलिए अब हम आपको बताते हैं inter caste marriage करने पर 10 लाख रुपए तक का लाभ आप कैसे ले सकते हैं। देखिए, inter caste marriage बोल दीजिए या अंतरजातीय विवाह आप कह सकते हैं, बात एक ही है। अंतरजातीय विवाह योजना राज्य में अलग-अलग जातियों में होने वाले विवाह को बढ़ावा देने के लिए शुरू की गई है ताकि सभी जातियों में से भेदभाव को खत्म किया जा सके। डॉक्टर सविता बेन अंबेडकर अंतरजातीय विवाह योजना राज्य सरकार द्वारा चलाई गई एक बहुत ही महत्वपूर्ण योजना है। डॉक्टर सविता बेन अंबेडकर अंतरजातीय विवाह योजना के अंतर्गत अनुसूचित जाति के युवक युवतियों द्वारा हिंदू जातियों के युवक युवतियों से विवाह पर दंपति को प्रति युगल 5 लाख प्रोत्साहन राशि का प्रावधान था, जिसे 5 लाख से बढ़ाकर दस यानी कि 10 लाख रुपए सरकार द्वारा कर दिया गया है। यानी कि यदि कोई व्यक्ति अब inter caste marriage करता है तो उन्हें पहले 5 लाख रुपए का प्रोत्साहन राशि दी जाती थी, जिसे बढ़ाकर अब 10 लाख रुपए कर दिया है। अब आपको 10 लाख रुपए का लाभ दिया जाएगा। बता दें कि राज्य सरकार ने बजट 2023-24 में इसका ऐलान किया था। फिर इसके बाद सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता विभाग की तरफ से इस संबंध में नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया।
अब बात करते हैं नियम व पात्रता के बारे में। ये तो आपने जान लिया है कि सरकार इस योजना को क्यों चला रही है और कैसे लाभ आप यहाँ पर कितना लाभ दे रही है। अब बात करते हैं नियम व शर्तों के बारे में। देखिए, पहला नियम इसका कहता है, इस योजना के पात्र दंपति आवेदन करने से पहले विवाह का रजिस्ट्रेशन करवा ले। विवाह के बाद एक साल के भीतर योजना के लिए आवेदन आप कर सकते हैं। दूसरा नियम है, आवेदन करने वाले दंपति में से कोई एक व्यक्ति एससी एसटी कैटेगरी तथा दूसरा व्यक्ति जनरल ओबीसी, यानी कि देखिए ध्यान से समझिएगा, यानी कि इस योजना का लाभ लेने के लिए एक जोड़े में से एक व्यक्ति यानी कि एक सदस्य एक व्यक्तियों को अनुसूचित जाति का होना अनिवार्य है और जो दूसरा व्यक्ति है उन्हें गैर अनुसूचित जाति से होना चाहिए, तभी आप लाभ उठा सकते हैं। देखिए अगला पॉइंट में है, दंपति में से किसी एक सदस्य की अधिकतम उम्र 35 वर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए। यदि किसी की उम्र 35 वर्ष है तो वह लाभ नहीं ले पाएंगे। तथा लड़के की उम्र 21 वर्ष निर्धारित की गई है। लड़क यानी कि जो युवती है, लड़की है, उनकी उम्र अट्ठाईस, माफ़ कीजिएगा, उनकी उम्र 18 वर्ष से कम नहीं होनी चाहिए, कम से कम 18 वर्ष होनी चाहिए, तभी वे लाभ ले सकते हैं। 18 वर्ष या इससे अधिक फिर भी आपको लाभ दे दिया जाएगा। बात करते हैं अगले नियम के बारे में। दोनों की संयुक्त आय यानी कि 2.5 लाख से अधिक नहीं होनी चाहिए। जिन व्यक्तियों की 2.5 लाख से अधिक आय है उनको लाभ नहीं दिया जाएगा। अगले पॉइंट में बात करते हैं, इसके अलावा विवाह को राजस्थान राज्य के कानून के अनुसार मान्यता प्राप्त होनी चाहिए। Doctor Savita Ben doctor Savita Ben Ambedkar inter caste marriage incentive scheme का लाभ लेने के लिए महत्वपूर्ण दस्तावेज कौन-कौन से हैं उसके बारे में हम आपको बता देते हैं। देखिए, पहला है विवाह प्रमाण पत्र, दूसरा है मूल निवास दोनों का, तीसरा है जाति प्रमाण पत्र, ये भी दोनों की इसमें आवश्यकता होने वाली है। चौथा है यदि विधवा हो तो पति या फिर पत्नी का मृत्यु प्रमाण पत्र इसमें मांगा गया है।
और आपके पास आधार कार्ड होना चाहिए दोनों व्यक्तियों का, भामाशाह कार्ड नंबर आपके पास होना चाहिए। तीस यानी अगला है आपका पैन कार्ड आपके पास होना चाहिए। जन्म प्रमाण पत्र भी इसमें मांगा गया है, यानी कि जन्म का प्रमाण आपको देना होगा, जन्म प्रमाण पत्र आपके पास होना चाहिए। दंपति का आय प्रमाण पत्र, पासपोर्ट साइज फोटो और बैंक डिटेल, इसमें बैंक विवरण मांगा गया है। ये सभी डॉक्यूमेंट आपके पास होना अनिवार्य है। गौरतलब है कि 2006 से चल रही योजना के अंतर्गत शुरुआत में पचास हजार रुपये दिए जाते थे। इसके बाद अप्रैल 2013 में बढ़ाकर 5 लाख रुपए कर दिया गया। केंद्र और राज्य सरकारें जॉइंट तौर पर, यानी कि दोनों राज्य सरकार इस योजना के तहत जो व्यक्ति आवेदन कर लेते हैं, सफलतापूर्वक उनका आवेदन हो जाता है तो उन लाभार्थियों को राशि दी जाती है। पहले 5 लाख रुपए दिए जाते थे, जिसे बढ़ाकर अब 10 लाख रुपए कर दिया गया है। इसमें राज्य सरकार का योगदान पिछहत्तर फीसदी होता है और बाकी 25% केंद्र सरकार अपना योगदान देती है। इस योजना का लाभ कैसे मिलेगा वह हम आपको बता देते हैं। डॉक्टर सविता बेन अंबेडकर अंतर्जातीय संशोधित विवाह योजना के अंतर्गत 8 साल के लिए 5 लाख रुपए फिक्स डिपॉजिट यानी कि एफडी इसमें आपकी की जाएगी। जब यानी कि जबकि बाकी जो 5 लाख बच जाते हैं, 5 लाख रुपए नवविवाहितों के जॉइंट बैंक अकाउंट में जमा कर दिए जाएंगे। देखिए, जो आपको 10 लाख रुपए का लाभ मिलेगा उसमें सबसे पहले पॉइंट यह बताया गया है, अंतर्जातीय संशोधित विवाह योजना के अंतर्गत 8 साल के लिए 5 लाख रुपए फिक्स डिपॉजिट यानी कि एफडी आपको यहां पर करानी होगी, एफडी में रखे जाएंगे। उसके बाद फिर आपको यह लाभ दे दिया जाएगा। अब जो दूसरा है यानी कि जो 5 लाख है, 5 लाख रुपए नवविवाहित के जॉइंट बैंक खाते में सरकार द्वारा ट्रांसफर कर दिए जाएंगे, जमा कर दिए जाएंगे। तो इस प्रकार से 10 लाख रुपए का आपको लाभ दे दिया जाएगा। अब यहां पर कैसे आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं, कैसे आप इसमें देखिए, इसमें बताया गया है यहां पर ये एक ऑफिशियल वेबसाइट है, यहाँ पर देखिए लिखा गया है यानी कि ऑफिशियल वेबसाइट लिंक है। तो आप अधिक जानकारी के लिए इस ऑफिशियल वेबसाइट को विजिट कर सकते हैं। सभी जानकारी आप डिटेल वाइज में इस ऑफिशियल वेबसाइट पर जान सकते हैं। और यदि आप ऑनलाइन आवेदन करना चाहते हैं तो सबसे अच्छा रहेगा नज़दीकी सीएससी सेंटर पर जाकर आप ऑनलाइन आवेदन करा सकते हैं। देखिए यहाँ पर जितने भी राजस्थान राज्य के अधीन आने वाले व्यक्ति हैं वह इस योजना का लाभ उठा सकते हैं। 10 लाख रुपए तक का लाभ उनको दे दिया जाएगा।
आज की जानकारी में बस इतना ही। यदि आपको हमारी जानकारी पसंद आई तो वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा। आपके एक लाइक से हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। और यदि जानकारी को लेकर मन में कोई सवाल है, डाउट है, पूछना चाहते हैं, नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं, सभी सवालों का जवाब आपको दे दिया जाएगा। लास्ट में हम निवेदन यही करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूले। अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।